कांद्री कन्हान में सांताजी नगर चौक पर 4 दिसंबर रात नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर 17 वर्षीय युवक पर खुलेआम चाकू से जोरदार जानलेवा हमला हुआ।
युवक का नाम हिमांशु यादव बताया जा रहा है, जिसकी उम्र सत्रह वर्ष है। हिमांशु यादव के पिता अपने नाश्ते की दुकान बंद कर रहे थे। इतने में ही कुछ गैंग ने आकर उनसे जबरदस्ती झगड़ा करना शुरू कर दिया। इस झगड़े को बीच बचाव करने गए पुत्र हिमांशु को गैंग के लड़कों ने धारदार चाकू से हमला बोल दिया। रोड पर गिरे खून के धब्बे को देखकर यह अनुमान लगाया जा सकता है कि हमला कितना घातक किया गया है। खबर मिलते ही स्थानिक विधायक आशीष जायसवाल घटनास्थल पर पहुंचे। साथ ही एसपी व एडिशनल एसपी को घटना की जानकारी देकर इसे गंभीरतापूर्वक ध्यान देने को कहा गया तथा आरोपियों को पकड़कर तुरंत कार्रवाई की जाए, ऐसी बात भी उन्होंने कही। इसके पश्चात कन्हान पीएचसी भी पहुंचे, जहां पीड़ित को रेफर किया गया था। गौरतलब रहे कि इससे पहले भी ये गैंग कई पान ठेले व दुकान वालों को धमकी देकर अवैध वसूली करने का मामला सामने आ चुका है। इससे पहले भी चाकू दिखाकर लूटने का मामला सामने आया है। ये आठ से दस लड़कों की गैंग है। अब देखना ये है कि कन्हान पुलिस इस गैंग पर क्या करती है, जिससे आने वाले समय में दुकानदार खुद को सुरक्षित महसूस कर सके व क्षेत्र में अपराध कम हो सके। BCN News कन्हान से कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।